1979 में असम में ब्रह्म पुत्र में जबर्दस्त बाड आई जोराट का जो इलाका है न वहां पर एक लड़का था जादो पयांग 16 साल का लड़का उसमें उसने देखा कि बाड में जारो जारो साप मरे पड़े वह ताजूब हो गया कि यह क्या हो रहा है दुनिया भड़के जीव जन्तु सब मरे पड़े हैं उससे रहा नहीं गया उसने पूछा तो बोला कि बही अपने याज बंजर जमीन है यहां पे अपने लोगों ने कोई पेड़ पोदे नहीं लगा है और बाड आती है तो पूरा का पूरा पहा के लिजाती है और हमने सब पेड़ काट डाले है उस 16 साल के लड़के के मन में आया कि मुझे पेड़ लगाना है वह आलत ही वह दिन्थार आज का दिन ने उस लड़के ने क्या किया कि गया पहले फोरस्ट डिफाट्मेंट के पास और पूछा कि आपको मेरी कर सकते हो तो उन्होंना बला यहां बंजर जमीन यहां कुछ नहीं हो सकता पर उस लड़के सहाराया ने गया उस लड़के ने वो ट्राइबल जाती का था तो उसको आएक आइडिया लगा कि भी सापों के लिए बास बहुत जरूरी है तो पहली बार उसने 20 मास के पेड़ और 50 और महां पौदे लगवाए दीरे दीरे वो 1979 में स्टार्ट किया यह करता ही रहा एक आप अंदाज लगए एक साल पांस साल दस साल पंदरा साल तीस साल तक 2009 तक किसी को मालूम नी हिंदुस्तान में एक आदमी क्या कर रहा है वो आदमी 30 साल तक पेड़ी पेड़ लग आप दुनिया का सबसे बड़ा फॉरे सिंगल मैन तेरे सो साट एकड़ का यानि आपका नियूआर का सेंटर लॉक देखो तो तीन सो पिछे तो हेक्टर का है तेरे सो साट हेक्टर का अकेले ने बना दिया और उस व्यक्ति को बात दुनिया में चिपी रह जाती 2009 में आदमी है काम कर रहा है तो उसने वहाँ लोकल न्यूजपर्स में बगरा जब यह स्टोरी बाहर आई तो 2012 में ज्वालना नहरु यूनिवर्सिटी में उनको बुलाया गया और फिर फिर इनको फॉरेस्ट मैं आफ इंडिया का एवाड दिया गया फिर डक्टर अब्दुलक स्टोरी को अमेरिका की एकोलोजिकल हर स्कूलों में पढ़ाया जाता है और आज अपने परियावरिन की बात कर रहें अपने खुद को मालूमनी के दुनिया का सबसे बड़ा फॉरेस्ट मैं इंडिया में है और वह विक्ति अकेला 1360 हेक्टेर में लखों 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 पे ही डेट में हीरन वहां पे टाइगर बेंगाल टाइगर सोब एलिफेंट आते हैं जो हर साल वहां छे मेने के लिए रहने आते हैं और बच्चे बहां पैदा होते हैं उसके बाद सिंगल हेर वाला रेनोज और हजरोतर के साब और पंची तो दुनिया के हिंदुस्तान के 80% पंची वहां पे आते हैं तो अगर एक आदमी अगर चाये तो क्या कर सकता है यह अपने को देखने को मिलता है इसलिए अकेले काभी होंसला कभी नहीं तोड़ना चाहिए और अच्छा काम है न वो करते रहना चाहिए दुनिया के लिए उस आदमी की जो मिसाल है न ऐसा आदमी नहीं है जो जादम इनकी कोई मुकाबला कर सके सिंगल आदमी ने लाखो पेड लगवा दिये हैट्स आप